दोस्तों, मैं मनोज कुमार शर्मा आज़ाद हिंद न्यूज़ के लिए आपके बीच में लेकर के एक अंतर्राष्ट्रीय खबर। हालांकि उस अंतर्राष्ट्रीय सब्जेक्ट को काफ़ी प्रमुखता के साथ आजकल Social media पर और मीडिया पर देखा जा रहा है, उसके बारे में खबरें ढूंढने के लिए बार बार गूगल किया जा रहा है। गूगल सर्च में ये विवाद जो है नंबर वन पर आ, आ चुका है। दोस्तों, एक बार फिर वही इजराइल और फिलिस्तीन का मामला, जिसको लेकर के बयानबाजी फिर से शुरू हो गई है। अभी अभी अमेरिका की तरफ से कुछ देर पहले अमेरिका ने कहा है कि तुर्की के राष्ट्रपति Erdogan यहूदी विरोधी हैं। तुर्की ने कहा कि हम फिलिस्तीनियों के समर्थक हैं। सीधे सीधे खड़े हो गए। जहां एक तरफ भारत ने फिलिस्तीनियों फिलिस्तीन का समर्थन किया है, वहीं भक्तों को थोड़ा सा आग लगी हुई है और वो मोदी जी के इस कदम को बहुत गलत मान रहे हैं। चलिए, वो एक सवाल या वो एक चीज़ अलग हो सकती है। बात करते हैं इस खबर पर, जो खबर अब आई है, अचानक से पलटी मारी है जो बाइडेन ने। हालांकि जो बाइडेन ने यह कहा था कि इसराइल की जो कार्रवाई है वो गलत हो रही है फिलिस्तीन के ऊपर, पिछली खबरों में ये बताया गया था, लेकिन ये बयान आया, क्यों आया, किस लिए आया, इसके बारे में बताएंगे हम विस्तार से समाचार आपको। अमेरिका के तुर्की के राष्ट्रपति रेचेप तैयब Erdogan के यहूदी लोगों पर हाल में दिए गए बयान की कड़ी आलोचना की है। उन्होंने इसे यहूदी विरोधी टिप्पणी कहा है। अमेरिकी विदेशी मंत्रालय के प्रवक्ता नेड प्राइस ने एक बयान जारी करके कहा, हम राष्ट्रपति Erdogan और तुर्की के अन्य नेताओं से अपील करते हैं कि भड़काऊ बयान से परहेज करें, जिससे हिंसा और भड़क सकती है। इस तुर्की से आह्वान करते हैं कि वो संघर्ष खत्म करने के लिए अमेरिका के साथ मिलकर काम करे। यहूदी विरोधी भाषा का कहीं भी कोई स्थान नहीं है। नेड प्राइस का एक ट्वीट भी है जो मैं यहाँ डाल रहा हूं। दोस्तों, प्राइस ने अपने बयान में आगे कहा कि अमेरिका सभी रूपों में यहूदी विरोध को खत्म करने के लिए गहराई से प्रतिबद्ध है, लेकिन उन्होंने अपने बयान के लिए ये जिक्र नहीं किया कि वो Erdogan की किस टिप्पणी को यहूदी विरोधी मानते हैं। तुर्की ने इसके जवाब में कहा कि जो अमेरिका आरोप लगा रहा है वो बिल्कुल गलत है। तुर्की में सत्ताधारी एके पार्टी के प्रवक्ता ओमर सैलिक ने एक के बाद एक ट्वीट करके अमेरिका को जवाब दिया है। उन्होंने कहा कि जो भी आप लिख रहे हैं वो तर्कसंगत नहीं है, अतार्किक है और राष्ट्रपति पर यहूदी विरोध के लिए आरोप लगाना उसका कोई तर्क नहीं है और ये एक झूठा दृष्टिकोण है, ये हमारे राष्ट्रपति के बारे में झूठ बोला जा रहा है। ओमर सेलिक ने आगे लिखा कि हम अमेरिकी विदेश मंत्री से कहते हैं कि वो ध्यान से हमारे राष्ट्रपति के विचारों को सुने। अगर ये लोग हमारे राष्ट्रपति के बयान ध्यान से सुनते तो वे भी न्याय के लिए, शांति के लिए कदम उठाते। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि दुनिया में अंतरात्मा वाले लोग कई देशों की राजधानियों में इसराइल के उत्पीड़न के खिलाफ उसी तरह विरोध करते हैं जैसे हमारे राष्ट्रपति करते हैं। हमारे राष्ट्रपति की आलोचना करने वालों को अपने विचार छोड़ देने चाहिए। जब से इसराइल और हमास में संघर्ष छिड़ा है, तुर्की ने खुलकर फिलिस्तीनियों का समर्थन किया है। गाजा पर हवाई हमले के लिए Erdogan ने इसराइल की आलोचना की थी, इसे आतंकवादी देश कहा था। Erdogan ने पश्चिमी देशों के रुख की आलोचना की थी और कहा था, कुछ देश खूनी हाथों से इतिहास लिख रहे हैं। कैबिनेट की बैठक के बाद Erdogan ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन की भी आलोचना की थी और इसराइल को हथियार बेचने की मंजूरी देने के लिए उन्होंने खास तौर पर उनको निशाना बनाया था। समाचार एजेंसी राइटर्स के मुताबिक Erdogan ने कहा, आप इस घटना में अपने खूनी हाथों से इतिहास लिख रहे हैं जो गाजा पर एक गंभीर असंगत हमला है, जो लाखों लोगों को शहादत की ओर ले जा रहा है। आप मुझे ऐसा कहने पर मजबूर कर रहे हैं। Erdogan ने अमेरिका के बाद ऑस्ट्रेलिया की ओर रुख किया और शुक्रवार को वियना में फेडरल चांसलर के कार्यालय पर इसराइल का झंडा लगाने के कारण उसकी निंदा की। उन्होंने कहा कि ऑस्ट्रिया उन यहूदियों के लिए मुसलमानों की कीमत चुकाने की कोशिश कर रहा है जिस जिनका नरसंहार हुआ है। दूसरी ओर ऑस्ट्रेलिया के चांसलर सेबेस्टियन कुर्ज ने कहा है कि इसराइल के साथ एकजुटता दिखाने के लिए ऐसा किया गया है। क्रूज को इसराइल समर्थक माना जाता है। Erdogan और भी सक्रिय हो गए हैं। जब से इसराइल और हमास के बीच संघर्ष शुरू हुआ है, तुर्की के राष्ट्रपति Erdogan फिलिस्तीनियों के समर्थन में काफ़ी ज़्यादा सक्रिय नजर आ रहे हैं। उन्होंने पिछले दिनों कई इस्लामिक देशों के प्रमुखों को फ़ोन किया था। Erdogan ने मलेशिया, जॉर्डन, कुवैत के राष्ट्र प्रमुखों और हमास के राजनीतिक प्रमुख से इसराइल को लेकर के बात की है। तुर्की के राष्ट्रपति कार्यालय से जारी बयान में कहा गया है कि Erdogan ने हमास के राजनीतिक ब्यूरो प्रमुख इस्माइल हालिया से भी बात की है। Erdogan ने अल अक्सा मस्जिद पर इसराइल हमले को आतंकी कार्रवाई बताते हुए इस्माइल हानिया से कहा कि यह हमला केवल मुसलमानों पर नहीं, लेकिन यह हमला पूरी मानवता पर है। इसराइल और फिलिस्तीनियों के बीच संघर्ष में गाजा में 200 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, ये आपको पता होगा, जिसमें कई महिलाएं, कई बच्चे भी शामिल हैं। फिलिस्तीन स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है कई आम नागरिक इस हमले में मारे गए। हालांकि इसराइल दावा कर रहा है कि उसने आतंकवादियों को मारा है, लेकिन फिलिस्तीन का दावा है कि उसके आम नागरिक भी इसका शिकार हुए हैं, औरतें भी शिकार हुई, बच्चे भी शिकार हुए, जो कि एक ऐसे पहलू को उजागर करता है जो मानवता विरोधी है। जबकि इसराइल का दावा है कि उन्होंने निशाना फिलिस्तीन चरमपंथी संगठन और उनके कमांडर हैं उनके ऊपर रॉकेट से लगाया था, लेकिन इसराइल के ऐसे दस आतंकवादी मारे जा चुके हैं। लेकिन इसके उलट दावा होता है फिलिस्तीन का कि उसके नागरिक भी मारे जा चुके हैं। अब दोस्तों, ये तय करना विश्व समुदाय की बिरादरी की जिम्मेदारी होगी कि फिलिस्तीन और इसराइल के बीच संघर्ष को बढ़ावा ना मिले। हालांकि एक तरफ यूनाइटेड नेशन दबाव बनाता हुआ नजर आ रहा है, अमेरिका की भूमिका स्पष्ट नजर नहीं आ रही। हालांकि इसराइल के समर्थन में खड़े हुए कुछ देश नजर तो आते हैं, जिनके बारे में नेतन्याहू अपने Twitter पर उनके फ्लैग्स को ट्वीट करते हैं, जिनमें लेकिन हिंदुस्तान का फ्लैग नहीं होता। कुछ प्रधानमंत्री मोदी जी के समर्थक डायरेक्ट समर्थन उनको देते हैं, लेकिन नेतन्याहू के एक फैन उनको बड़ा करारा जवाब देते हैं और बोलते हैं कि आप गाय गाय का केवल मूत पी सकते हैं और कुछ नहीं पी सकते, इसलिए आपके समर्थन की हमें कोई ज़रूरत नहीं, हमें कोई समर्थन आपका नहीं चाहिए। अब डायरेक्ट इस तरह से अतिक्रमण कर देना और इसराइल के समर्थन में खड़ा हो जाना, एक आम समर्थक की तो बात छोड़िए, सुदर्शन चैनल पर भी यही कुछ चल रहा है। सुरेश चौहान जैसे एंकर इसराइल के समर्थन में खड़े हुए नजर आते हैं। लगता है कि वो प्रधानमंत्री मोदी जी के खिलाफ और देश की विदेश नीति के खिलाफ बोलते हुए नजर आते हैं, जबकि ऐसा किसी और मीडिया ने अगर कर दिया होता या प्रधानमंत्री मोदी जी से सवाल पूछ लिए होते तो शायद मोदी जी अब तक उसको सजा सुना चुके होते या उसको बाइज्जत जेल के सीखचों के पीछे डाल दिया जाता। लेकिन सुरेश चौहान के साथ ऐसा ना हो सका, क्योंकि सुरेश चौहान जिस आइडियोलॉजी से आते हैं उस आइडियोलॉजी में वो एंकरिंग भी करते हैं तो तलवार निकालकर या हाथों में बंदूक लेकर या रिवाल्वर लेकर। लगता है कि हम एक समाचार के एंकर को नहीं देख रहे, एक ऐसे व्यक्ति को देख रहे हैं जो ओसामा बिन लादेन की तरह सीधे अपने टीवी पर सीधे सीधे मानवता को धमका रहा है, जिसका एक ही एजेंडा है कि मुसलमानों के विरुद्ध नफरत फैलाई जाए। क्या ऐसे लोगों के खिलाफ प्रधानमंत्री मोदी जी कार्रवाई करेंगे? हालांकि बड़े-बड़े विदेश नीति पर बयान आ रहे हैं Erdogan पर और जो बाइडेन बात कर रहे हैं, लेकिन क्या प्रधानमंत्री मोदी जी अपने इस आंतरिक मसले से विदेश मंत्रालय निपटेगा? क्या ऐसे लोगों पर कार्रवाई होगी? अब बारी सरकार की है कि वो क्या जवाब देगी और मेरे इन सवालों का वो क्या जवाब देगी और क्या रिस्पॉन्ड करेगी। दोस्तों, अगर मैंने सही सवाल किया हो तो इसको शेयर करना और इस पर comment करना मत भूलिएगा। दोस्तों नमस्कार, जय हिंद।